मुझे अनुरोद किया है कि मैं मुख्यमंत्री पत्से इस्थिपा आपके पास सोपरा हूँ सदानंगी ने उनके कारेकाल में करनाटिक में बहुत अच्छा कारे किया हमारे सरकार का बहुत अच्छा परफॉर्मस रहा है उनके खिलाब किसी प्रकार की कोई रश्टाचार और अन्य विश्वर पर किसी प्रकार की तकरार भी नहीं है पर पार्टी का हिट ध्यान में लेते हुए एक अच्छे कारे करता के रूप में उन्होंने संगटन के हीट में अपने इस्तिफा मुझे उन्होंने दे कर उन्होंने पार्टी के एक अच्छे कारे करताओं का परिचे दिया है उनका इस्तिफा पार्टी में स्विकार किया है कल हमारे राष्टिय नितुरूत्व में करना तक के बारे में चर्चा हुई है और इसलिए उनका इस्तिपा मैंने स्विकार किया है हमारे पार्टी ने करना तक के भवुष्य के गुरुष्टी से हमारे वहां के पार्टी के निता स्री जगदिश शक्ताथ इनको पार्टी ने करना तक का नित्रुत्व देने का तई किया है हमारे जेश्ट नेता अधरने अरुन जिटली जी और पुर्वा अध्यक्षराजना सिंग जी कल बंगलोर जाएंगे वहाँ खिसानिक नेताओं से चर्चा करेंगे विधायक दल की बैठक भी होगी उनके साथ भी चर्चा करेंगे और उसके बाद बाद सानिक नेटाओं से चर्चा करेंगे विदायक दल की बैठेक भी होगी उनके विसाथ भी चर्चा करेंगे और उसके बाद गवर्नर को हमारे वर्तमान मुक्यमंत्री सदानाजी और जो नेता जिसका चेहन होगा और जगजेश शेक्टार जी ये गवर्नर साथ को मिलेंगे स्री सदानाज गवर्ना इन्होंने करनाटक में यारा मेने के कारेकाल में बहुत अच्छा कारे किया है इसके पहले वो पार्टी के अध्यक्ष करके भी उन्हें अच्छा कारे किया है और उनके खिलाद किसी प्रकार की कोई तकरार नहीं है उनका नेतुरुत वका और उनके कारे करतुत वका उपयोग राश्टियस्तरपर और राज्यस्तरपर पारटी आगे निश्चित रूप से लेगी और करनाटक में हमारी सरकार करनाटक की जनता के लिए और अच्छा कारे करे और प्रभावी रूप से आने वाले दस महिने के अंदर जो लोकसभार विदानसभा का चुना होने वाला है उसमें करनाटक के सब नेता मिलकर पूरी ताकत के साथ चक्ति के साथ भारतिय जनता पारटी को जित हासिल करके देंगे ऐसा मेरा विश्वास है मैं फिर से एक बार सदानन जी ने जो बहुत ही पारटी के हीप में एक कारे करता के रुप में अच्छी बड़ी समयदारी से जुभी का ली है उसलिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और अरुन जी और राजना सिंगी कल मंगलोर जाएंगे दल शाम को पोचेंगे और उसके बाद में विधायक दल की मिटिंग होने के बाद आगे की कारवे हो अगर प्रस्टाचार के आरोप नहीं था सदानन गोडा जी के खिलाव क्या पार्टी का ऐसा कौन सा हित था इनको बदलने की पार्टी के वर्तमान स्थिती में राजनीतिक स्थिती का विचार करते हुए और आने वाले चनाव में हम सब लोग मिलकर पार्टी को अच्छी जित हासिल हो इस दुष्टी से पार्टी के हित में ये निरने किया गया है ये अभी तो इतना इतना है रहत है कि नए नेता जग्दिश शेक्टार होंगे और उसके बाद में अरुन जी और राजना सिंग जी वाँ जाएंगे और फिर उसके बाद में उसके निरने वहीं है सदानान जी का राज्य में भी बहुत अच्छा कारे उन्होंने किया है। झाल झाल